लड़की का जाना है लड़की का जाना है तो आप कैसे जा पाओगे आप तो कैसे देखंगे ना तो फिर वापिस घर जावेंगे करनारता आई है बहुत जादा मुश्किल हो रही है बस ही नहीं मिली तो बच्चा जोटा है समान दुनिया बरका है हर्याना रोड़वेज की बसो का चक्का आज पूरे हर्याना के अंदर पूरी तरह से जाम है वजह इसकी यह है कि अंबाला में रोड़वेज के एक करमचारी की हत्या कर दी गई और परिवार न्याय मांग रहा है तो इस वक्त परेशानी वहाँ पर भी है लेकिन परेशानी आम जंता के बीच में भी है कोई भी आंदोलन हो हरताल हो इसका खमियाजा आखिरकार जंता को भुगतना पड़ता है सबसे बड़ी बात मैं बताना चाहूंगा आज क्युहार क रादीन है हिन्दुस्तान के अंदर जातर इलातों में भाईया तुझ आज मना जा रहा है कुछ बहने आं गुछ भाई अपने भाईयों के पास यह लेकिन परिशान है कहां जा रहे हुं जाना इंदूजन बहुत ज्यादा जोटा है समान दुनिया पर एक क्या बताया दूर को से मिलें पर इन्होंने हर्ताल कि यह बजनी है तो पूछब्लिक से पूछो में पता है कि हम तो प्रशाने स्टैम पर ज्ञाइब बच्चा जोटा है सर पे खड़ा है तो भाई ये परेशानी है महिलाओ की और छोटे-छोटे बच्चे उनके साथ आप कहां जा रहे हैं सब्सक्राइए बस मिली बस नहीं मिले सुबह की खड़ा हूं इनको नुक्सान आम आदमी को सबसे जाद होगी जैसे कोई नहीं कर सकता है कानुड का सारा ले ना पब्लिक को तंग करना तो ऐसे सही नहीं है मालो हम सर्विस मैंने लालो सुबह से मैंने मुर्तल पहुंचना था सुबह 6 बच से घर से निग्ड़ा हूँ अभी तक कोई जाने की सुईदा नहीं मालिक मौन पर वोन कर रहा है अब कहां जाएं किस में जाएं परशान तो है यह जी तूटी पर पहुंचना आप बिल्कुल बिल्कुल अपनी गाड़ी है उदर ट्रास्पोर्ट दमना है अब न तो सुबह से पहुंच रही कोशी हा ओरत कहां जे लेगी यह परेशान ही है चलिए माली जी हम उस परिवार के सात्त वा सरफ जिसक प्रशा की गई सवाल है कनून अपना काम करेता लेकिन यहाँ पर यातरी परेशान है मैं दिखाना चाहूँगा एक बार यातरी यहां पर परेशान है कहां जा रहे हैं पुर्गामा जाना हम को जी अच्छा बसे नहीं मिली बसे मिली नहीं नहीं करें बंद बसे जी किस काम के लिए जा रहे हैं हम रहते हैं यहां पर माय थे कुछ काम था हम पुर्ग परिशानी है किसी को अपने काम पर जाना है और सबसे बड़ी बात आज पैस्टिबल है भाईया दूज का त्युहार है बहनों को अपने भाईयों के पास और भाईयों को अपनी बहनों के पहुंचना है यह आप देखे एक बार मैं कहूंगा कैमरमेन को आगे चल कर तस्वीर दिखाए यहां पर महिलाए परिशान है और सबसे बड़ी बात काम चल भी जाता लेकिन आज जो है त्युहार है और त्युहार के इस मौके पर भीड बढ़नी लाजमी थी और वही हुआ जिसका खमियाजा आम आदमी को भुगतना पड़ रहा है हम कुछ और महिलाओ से बा परिशानी है आम लोगों की कुछ प्राइवेट बसे मैं दिखाना चाहूंगा चल रही है प्राइवेट बसे लेकिन खबर यह भी सामने आ रहे के मनमाना जो किराया वो वह सूल रहे है यातरी परिशन कहा जा रहे हो सामली जारे जी कामली अब बहन के पास जा रहे हो या परिशानी है चलिया और भी कुछ लोग है कहा जाना आपको बड़ा बड़ा बस मिली आ बस खड़ी है अभी तक चली नहीं प्राइवेट में है या फिर वो रोडवेज है कोई परिशानी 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 देखिए फिर दिखाना चाहूंगा यह बच्चे परेशान है महिलाई परेशान है हर कोई परिशान है आमादमी की परिशानी है हालाकि जिस परिवार का वैक्ती मारा गया जिस परिवार का वैक्ती मारा गया कानुन को अपना काम करना चाहिए लेकिन ये परेशानी हैं देखें यहां पर बच्चे भी परेशान है और हम कुछ और लोगों से बाचित करेंगे क्योहार का दिन तसर कहां जा रहे हो अ ही बसुती नहीं बस नहीं मिली हो और जैद्क अब पर देख्यानन बच्चे भी परेशान है मयई परेशान हैंटी जी exclude कर लड़की का जाना है को दिया आप देखंगे अ परिशान नहीं होगा तो यह प्रैकिसार नहीं है अपनी लड़की करके कर्णाल से यहाँ पर आई थे लेकिन बस नहीं मिली तो इनका ये कहना वापी जाएंगी अलाकि देखे कुछ बसे है प्राइवेट बसे वो खचाखच भरके जा रही है वो खचाखच भरके जा रही है और डबल किराया यहाँ पर लोग वसूल रहे है हर्याना रोडविज की जो बसे थी तमाम बसों का चक्का रोख दिया गया है और करमचैरियों का ये कहना है कि जब तक परिवार को नयाई नहीं मिलता तब तक उनकी हर्ताल जारी रहेगी लेकिन कहीं न कहीं कोई भी धरना परदर्शन होता है तो खम्याजा आम आदमी को भी भुगतना पड़ता है अपने सहोगी धर्मेंदर के साथ प्रदीप रेडू हर्याना तक